हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा है आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई लिखाई को लेकर एकदम व्यस्त होंगे। लास्ट लेक्चर हमारा था मराठा साम्राज्य को लेकर, उसमें हमने मराठा साम्राज्य में शिवाजी देखे, फिर पेशवा देखा, पेशवा के पश्चात हमने आंग्ल मराठा युद्ध देखा। आज हम बात करेंगे सिख संप्रदाय से संबंधित, ठीक है। तो स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Shri Educators पर। स्क्रीन पर आपका पहला सवाल है गुरु नानक जी को लेकर कि सिख संप्रदाय की स्थापना कब हुई? तो ये पंद्रहवीं शताब्दी में हुई थी। फिर सिख संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? तो ये गुरु नानक देव द्वारा की गई थी। फिर नेक्स्ट, गुरु नानक जी का जन्म कहाँ हुआ? तो ये तलवंडी ननकाना साहिब पाकिस्तान में हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। फिर गुरु नानक भारत के गुरु नानक भारत में किस शासक के समकालीन रहे? ये भी क्वेश्चन बनता है बहुत ज़्यादा। तो किनके? बाबर एवं हुमायूं के समकालीन रहे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, किस सिख गुरु ने किस सिख गुरु ने गुरु का लंगर या फिर निःशुल्क भोजन एवं संगत सभा की स्थापना की? एक तो हो गया लंगर, गुरु का लंगर, निःशुल्क भोजन एवं संगत सभा, ये दो चीज हैं। किसने की? गुरु नानक देव जी द्वारा ये शुरू की गई थी। फिर गुरु नानक देव जी द्वारा किस पुस्तक की रचना की गई? तो ये प्राण शांगली। किस पुस्तक की? प्राण शांगली। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ लिया जाएगा। गुरु नानक जी द्वारा कौन सी पुस्तक रची गई? तो ये कौन सी है? प्राण शांगली। नेक्स्ट, गुरु नानक ने गुरु नानक जी ने किसे अपना उत्तराधिकारी घोषित किया? तो ये लहना यानी गुरु अंगद को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था। और ये क्वेश्चन मैचिंग में आया था दो हज़ार इक्कीस में यूपीपीसीएस aro एवं एआरओ में। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लहना या फिर गुरु अंगद दो को, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा गुरु अंगद जी। गुरु अंगद जी, गुरु अंगद सिख संप्रदाय के गुरु कब से कब तक रहे? तो ये पंद्रह सौ उनतालीस से पंद्रह सौ बावन ईस्वी तक रहे। और सिख संप्रदाय में गुरु गुरुमुखी लिपि के जनक कौन थे? तो ये गुरु अंगद जी ही थे। गुरु गुरु गुरुमुखी लिपि के जनक, देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गुरुमुखी लिपि के जनक कौन है? गुरु अंगद। सीपीओ 2019, सीएचएसएल 2020, जीडी 2021 में लगातार तीन साल क्वेश्चन बना इस आया यही।
Next, Guru Ramdas, sorry Guru Amardas ji. Guru Amardas ji Sikh संप्रदाय के गुरु कब से कब तक रहे? तो ये पंद्रह सौ बावन से पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी तक। फिर सिख धर्म में विवाह पद्धति लवन का प्रचलन, किसका? लवन का प्रचलन किसने किया? तो ये गुरु अमरदास जी ने किया। फिर किस गुरु ने मांझी प्रथा का विस्तार और सती प्रथा का विरोध किया? तो ये गुरु अमरदास जी द्वारा मांझी प्रथा का विस्तार किया गया और सती प्रथा का विरोध किया गया, इनके द्वारा, गुरु अमरदास जी द्वारा। नेक्स्ट है हमारा गुरु रामदास जी। गुरु रामदास जी ने सिख संप्रदाय के चौथे गुरु का दायित्व कब से कब तक किया? तो ये पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी से पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी तक गुरु रामदास जी ने चौथे गुरु का दायित्व निभाया। ठीक है। फिर रामदासपुर नगर, रामदासपुर नगर जो कि वर्तमान में अमृतसर सिटी के नाम से मशहूर है, कौन सा? रामदासपुर नगर है ना, की स्थापना किस सिख संप्रदाय के किस स्थापना सिख संप्रदाय के किस गुरु ने की थी? तो ये गुरु रामदास जी ने की थी। एसएससी सीजीएल 2016 में क्वेश्चन बना था, तो पूछ लगा कि अमृतसर शहर का पहले नाम क्या था? तो ये रामदासपुर नगर था। और स्थापना किसने की? तो ये सिख संप्रदाय के गुरु गुरु रामदास जी ने की थी। चौथे नंबर के गुरु थे ये। फिर हमारे गुरु अर्जुन देव या फिर अर्जन देव, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गुरु अर्जन या अर्जुन देव ने सिख संप्रदाय के पांचवें गुरु का दायित्व कब तक, कब से कब तक निभाया? तो ये पंद्रह सौ इक्यासी से सोलह सौ छह ईस्वी तक। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक तो ये कौन से नंबर के गुरु हैं ये पूछ लेगा, है ना, और क्वेश्चन बने भी हैं 2019 में एसएससी सीजीएल में और एसएससी एमटीएस में। कौन से नंबर के हैं? पांचवें नंबर के हैं। कब से कब तक रहे? पंद्रह सौ इक्यासी से सोलह सौ छह ईस्वी तक। नेक्स्ट, गुरु अर्जन या अर्जुन देव को किसने मृत्युदंड दिया? तो ये किसने दिया भैया? तो ये मुगल शासक जहांगीर ने पांचवें गुरु सिख गुरु अर्जुन देव या अर्जन देव को मृत्युदंड दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आदि ग्रंथ, आदि ग्रंथ या गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन और अमृतसर में स्वर्ण मंदिर का गोल्डन टेम्पल का निर्माण किस गुरु ने किया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे प्यारे दोस्तों, गुरु अर्जन या अर्जुन देव ने। रामदास जी ने रामदासपुर यानी अमृतसर नगर बसाया था और फिर उनके पश्चात गुरु अर्जुन देव ने क्या किया? आदि ग्रंथ या गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किया। साथ ही अमृतसर में या फिर रामदास नगर में क्या किया? एक गोल्डन टेम्पल का निर्माण कराया, यानी स्वर्ण मंदिर का। इंपॉर्टेंट है। फिर आते हैं छठे नंबर के गुरु हरगोविंद सिंह जी।
गुरु हरगोविंद सिंह जी सिख गुरु के कौन से स्थान के गुरु थे? तो ये छठे नंबर के गुरु थे। फिर गुरु हरगोविंद जी का कार्यकाल कब से कब तक रहा? तो सोलह सौ छह ईस्वी से सोलह सौ पैंतालीस ईस्वी तक रहा। फिर अकाल तख्त या फिर ईश्वर का सिंहासन की स्थापना किस गुरु ने की? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस उन्होंने की? गुरु हरगोविंद जी ने। क्या किया? अकाल तख्त या ईश्वर का सिंहासन की स्थापना की थी। किसने? गुरु हरगोविंद जी ने। नेक्स्ट आया है हमारा क्वेश्चन, किस गुरु ने सिखों को एक लड़ाकू समुदाय के रूप में संगठित किया? तो ये गुरु हरगोविंद जी ने। ठीक है। फिर किस गुरु, किस सिख गुरु ने कश्मीर में कीरतपुर नगर की स्थापना की? कीरतपुर नगर किसने बसाया? तो ये गुरु हरगोविंद सिंह जी ने बसाया था। कौन सा नगर? कीरतपुर। कहाँ पर? कश्मीर में। अभी तक हमने दो नगरों की बात की है, एक तो रामदास नगर जिसका नाम आज के टाइम में क्या है? अमृतसर नगर, और एक कीरतपुर नगर कहाँ पर? कश्मीर में। ठीक है। सातवें नंबर के आते हैं गुरु हर राय। सिखों के सातवें गुरु कौन थे? गुरु हर राय। फिर है गुरु हर राय का कार्यकाल कब से कब तक था? तो 1645 से 1661 ईस्वी तक। नेक्स्ट आते हैं आठवें नंबर के गुरु हरकिशन जी। सिख गुरु के आठवें गुरु कौन थे? तो ये गुरु हरकिशन जी थे। फिर गुरु हरकिशन जी का कार्यकाल कब से कब तक रहा? तो सोलह सौ इकसठ ईस्वी से सोलह सौ चौसठ ईस्वी तक रहा, यानी तीन साल मात्र। फिर है सिख संप्रदाय के किस गुरु की मृत्यु चेचक से हुई थी? तो ये गुरु हरकिशन जी की मृत्यु चेचक से हुई थी। आठवें नंबर के गुरु थे। नेक्स्ट आते हैं हमारे गुरु तेग बहादुर जी, नौवें नंबर के। कौन से नंबर के? नौवें नंबर के। गुरु तेग बहादुर जी का कार्यकाल कब से कब तक रहा? तो इनका कार्यकाल सोलह सौ चौसठ ईस्वी से सोलह सौ पिछहत्तर ईस्वी तक रहा। फिर इस्लाम धर्म स्वीकार न करने के कारण, इस्लाम धर्म स्वीकार न करने के कारण औरंगजेब ने किस सिख गुरु को की हत्या करवा दी सोलह सौ पिछहत्तर ईस्वी में? किसकी? गुरु तेग बहादुर जी की। कौन से नंबर के गुरु थे ये? ये थे नौवें नंबर के। फिर आते हैं हमारे गुरु गोविंद सिंह जी, दसवें नंबर के गुरु। कौन से नंबर के? दसवें नंबर के। सिखों के दसवें और अंतिम गुरु कौन थे? गुरु गोविंद सिंह जी।
फिर गुरु गोविंद सिंह जी का कार्यकाल कब से कब तक रहा? तो सोलह सौ पिछहत्तर ईस्वी से सत्रह सौ आठ ईस्वी तक। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? इनका जन्म हुआ था पटना सोलह सौ छियासठ ईस्वी में। फिर गुरु, किस गुरु ने स्वयं को सच्चा पातशाह कहा? सच्चा पातशाह कहा किसने? गुरु गोविंद सिंह जी ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। फिर सिख संप्रदाय में पाहुल प्रणाली की शुरुआत किसने की? तो एक गुरु गोविंद सिंह जी ने की थी। किसने? गुरु गोविंद सिंह जी ने कहें कि पाहुल प्रणाली। फिर खालसा पंथ की स्थापना किसने की? खालसा पंथ तो ये गुरु गोविंद सिंह जी ने की थी सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में। क्वेश्चन बना हुआ है S S C C H S L दो हज़ार इक्कीस में। फिर सिखों के पंच, सिखों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, बनने की संभावना रहेगी। पहले तो ये खालसा पंथ वाला भी इंपॉर्टेंट है। सिखों के पंच, पंचमकार यानी जो पांच प्रकार के केश, कृपान, कंघा, कच एवं कड़ा को अनिवार्य किस गुरु ने बनाया? तो ये गुरु गोविंद सिंह ने। कि भाई जो भी सिख होगा वो एक तो केश रखेगा, कृपान रखेगा, कंघा रखेगा, कच्छा धारण करेगा और कड़ा धारण करेगा। ठीक है, पांच प्रकार के रखेगा अपने पास। नेक्स्ट, गुरु गोविंद सिंह की आत्मकथा का नाम क्या है? गुरु गोविंद सिंह की आत्मकथा का नाम, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, विचित्र नाटक। ठीक है, गुरु गोविंद सिंह की हत्या कब और किसने की? तो ये सत्रह सौ आठ ईस्वी में, सत्रह सौ आठ ईस्वी में नांदेड़ महाराष्ट्र में गुल खान नामक पठान ने की थी। गुल नाम का नामक पठान ने की थी। गुल खान नामक पठान ने कहाँ पे? नांदेड़ यानी महाराष्ट्र में। कब? सत्रह सौ आठ में। फिर गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु के पश्चात किन्हें गुरु घोषित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये थे आदि ग्रंथ या फिर गुरु ग्रंथ साहिब को, आदि ग्रंथ या फिर गुरु ग्रंथ साहिब को, जो कि गुरु अर्जन देव या पांचवें नंबर के गुरु थे, गुरु अर्जन देव के द्वारा संकलन किया गया था ना आदि ग्रंथ या फिर गुरु ग्रंथ साहिब का। तो गुरु गोविंद सिंह के पश्चात उन्हें गुरु घोषित किया गया। फिर पंच प्यारे की अवधारणा प्रारंभ किसने की? पंच प्यारे की अवधारणा किसने आरंभ की? दसवें गुरु कौन है? गुरु गोविंद सिंह जी ने पंच प्यारे की अवधारणा शुरू की थी। क्लियर? ये थे हमारे काफी इंपॉर्टेंट सिंह संप्रदाय के गुरुदेव। तो हमने दस गुरु के बारे में जाना और सिख संप्रदाय के बारे में जाना। अब नेक्स्ट चैप्टर जो होगा हमारा वो हो हम स्टार्ट करेंगे आधुनिक भारत से। और I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। एक बार रिवीजन करते हैं फटाफट हम अपने पिछले लेक्चर, मतलब इस लेक्चर का, कि क्या क्या देखा।
कि गुरु नानक जी देखा इनका, इन्होंने क्या, इन, इन्होंने कौन से संप्रदाय की स्थापना की? सिख संप्रदाय की। और इनका जन्म कहाँ पर हुआ? तलवंडी ननकाना साहिब पाकिस्तान में। और किनके समकालीन थे? बाबर हुमायूं के समकालीन थे। गुरु का लंगर यानी निःशुल्क भोजन एवं संगत सभा की स्थापना की थी। प्राण सांगली इन्होंने पुस्तक की रचना की थी। नेक्स्ट, इनका जो उत्तराधिकारी लहना यानी गुरु अंगद था घोषित किया। गुरु अंगद यानी लहना का उपनाम था लहना। <coughs> नेक्स्ट, गुरु मुखी लिपि के जनक गुरु अंगद जी थे। फिर हमने देखा गुरु रामदास जी अमरदास जी द्वारा लवण का लवण पद्धति का प्रचलन किया विवाह पद्धति में, और मांझी प्रथा का विस्तार और सती प्रथा का विरोध गुरु अमरदास जी ने। फिर हमने देखा इन्होंने जो गुरु रामदास जी थे, रामदासपुर नगर बसाया जिसका वर्तमान में अमृतसर नाम है। फिर गुरु अर्जन देव जो पाँचवें नंबर के गुरु थे, इनको मृत्युदंड दिया था मुगल शासक जहांगीर ने, और आदि ग्रंथ एवं गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किया और अमृतसर में स्वर्ण मंदिर का निर्माण कराया। फिर गुरु हरगोविंद सिंह जी को देखा हमने, जो कि अकाल तख्त या फिर ईश्वर का सिंहासन की स्थापना की गई थी हर गुरु हरगोविंद यानी जो छठे नंबर के गुरु जी थे। फिर सिखों को एक लड़ाकू समुदाय में परिवर्तित किया कि इन्होंने गुरु हरगोविंद सिंह जी ने, और कश्मीर में कीरतपुर नगर बसाया। फिर आते हैं हमारे गुरु हर राय, है ना। फिर आते हैं गुरु हरकिशन जी। गुरु हरकिशन जी एकमात्र ऐसे सिख संप्रदाय के गुरु हैं और आठवें गुरु हैं जिनकी चेचक के माध्यम से मृत्यु हुई थी। फिर आते हैं हमारे गुरु तेग बहादुर जी, जिन्होंने इस्लाम न स्वीकारने के कारण अंग्रेज औरंगजेब ने इन्होंने सोलह सौ पिछहत्तर में क्या किया, हत्या करवा दिया था। फिर आते हैं हमारे दसवें नंबर के गुरु गुरु गोविंद सिंह जी, जिन्होंने खुद को सच्चा पातशाह की उपाधि दी, साथ ही पाहुल प्रणाली की शुरुआत की, खालसा पंथ की स्थापना सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में की, है ना। और इनका जन्म सोलह सौ छियासठ ईस्वी में हुआ था। और इन्होंने ही पंचमकार को अनिवार्य कहा सिखों के लिए। पंचमकार में क्या है? केश, कृपाण, कंगा, कच्छ, कड़ा। इनकी आत्मकथा यानी गुरु गोविंद सिंह जी की आत्मकथा क्या है? विचित्र नाटक। इनकी हत्या सत्रह सौ आठ में नांदेड़ महाराष्ट्र गुलगान गुल खान नामक पठान ने की। फिर इनके पश्चात किसको गुरु बनाया गया? तो आदि ग्रंथ या फिर गुरु ग्रंथ को, गुरु ग्रंथ साहिब को। पंच प्यारे की अवधारणा का भी जनक इनको ही कहा जाता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आई होप आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा और आपके एग्जाम में ये जो मैं करा रहा हूँ यहाँ से क्वेश्चन फ्रिक्वेंटली बनेंगे, इसका मैं दावा कर सकता हूँ और विश्वास दिलाता हूँ आपको। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। तो आप सबके लिए हमने Environment, Geography, History की playlist बना रखी है। जल्दी साइंस और Polity की playlist बनने वाली है और बने रहिए आप Shri Educators के साथ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में मॉडर्न इंडिया के साथ। धन्यवाद।